माबाप ने नाम रखा इंद्रा दोस बुलाते थे इंदू और फिल्मों में आई ये मौशमी चाटर जी के नाम से जन 26 अपरेल सन 1953 बंगाल में हुआ मौशमी चाटर जी के पिता प्रंतोष चट्वपाध्याय आर्मी में थे और उसके बाद वो कलकता में बस गए ये बात मशूर है कि कोलकता में मौशमी चाटर जी जहां रहती थी वहाँ पर आसपास बहुत सारे फिल्म स्टूडियोस थे और उन फिल्म स्टूडियोस के बीच में कई बार मौश्मी जी के दिल में ये बात आती थी कि वो भी फिल्मों में काम करें मौशमी चाटर जी फिल्मों में काम करना चाहती थी लेकिन ये बात उन्होंने अपने घर पे नहीं बताई थी पर जैसा किस्मत को मंजूर था वैसा ही हुआ फिल्म डारेक्टर तरुन मजूंदार ने मौशमी को स्पॉट किया और मन बना लिया कि वो उनकी फिल्म के अंदर रोल करेंगी हाला कि मौशमी चाटर जी के परिवार वाले इस बात से खासे खफा थे कि मौशमी फिल्मों में काम करें पर उस जमाने में बेंगौल की सूपर स्टार एक्टरेस संध्या रोय ने मौशमी चाटर जी के परिवार वालों को समझाया कि वो इन्हें फिल्मों में काम करने दें और हर जगा अच्छी और बुरी होती है ये तो इनसान पर निर्भर करता है वो किस तरह के निर्णे लेता है और इसी बात पर मौशमी चाटर जी ने फिल्मों में कदम रखा उस फिल्म का नाम था बाली का बधू सन 1973 में इन्होंने मुंबई की तरफ रुख किया और फिल्म अनुराग से अपने कदम मुंबई फिल्म इंडस्ट्री में जमा लिये फिल्म अनुराग में मौशमी चाटर जी के अभिने को देखकर उन्हें अवार्ड्स के लिए नॉमिनेट किया गया था और इस फिल्म को बेस्ट पिक्चर का अवार्ड भी मिला था सन 1974 में मनोश कुमार की फिल्म रोटी कपड़ा और मकान में भी मौशमी चाटर जी के अभिने ने सब को हिला के रख दिया था और फिर अमिताब बच्चन के साथ मौशमी चाटर जी की जोड़ी को खूब सरहा गया सन 1974 की फिल्म बेनाम और 1989 की फिल्म मन्जल में लेजनरी म्यूजिक कंपोजर और सिंगर हेमंत कुमार साहब ने मौशमी चाटर जी का हाथ उनके माता-पिता से मांगा अपने बेटे जोयनतो मुखर जी के लिए मौशमी चाटर जी उन हेरोईंस में से हैं जिन्होंने शादी के बाद भी अभिने नहीं रोका वो फिल्मों में काम करती रही मौशमी चाटर जी ने सिर्फ एमोशनल रोल्स ही नहीं किये गुलजार सहाब की फिल्म अंगूर में उन्होंने अपनी कॉमिक टाइमिंग से ये साबित कर दिया वो एक संपून अभिनेत्री है धीरे धीरे मौशमी चाटर जी ने कारेक्टर रोल्स प्ले करने शुरू किये मा, भावी और उसके बाद इंडियन सिनेवा में अगर कोई मौडन मा है जो हसा सकती है और रुला भी सकती है तो वो है मौशमी चाटर जी और ये तमाम बातें उनकी फिल्म्स ने साबित की है फिल्म बाली का बधू हो या अनुराग या कच्छे धागे या फिर अंगूर हर रूप में मौशमी चाटर जी ने अपने फैन्स के दिल में जगा बनाई है भारतिय सिनेमा के थिहास में मौशमी चाटर जी का नाम हमेशा गर्व से लिया आ जाएगा बॉलीवुट की लेटिस्ट खबरें और गॉसिप के लिए लॉग आन करें facebook.com slash ultra hindi और twitter.com slash ultra hindi पर